Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के बिजनेस मॉडल के बारे में एंड इस कंपनी के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। देखिए, हिंदुस्तान यूनिलीवर एक ऐसी कंपनी है, मुझे नहीं लगता जिसको इंट्रोडक्शन की यहाँ पर जरूरत है। आप हर एक प्रोडक्ट यहाँ पे जो प्राइमरली देखते हैं वो यहाँ पे एचयूएल का आता है। एचयूएल का जो प्रेजेंस है वो एफएमसीजी मार्केट के अंदर है। एफएमसीजी के अंदर अगर हम लोग बात करें तो पर्सनल केयर जो सेगमेंट है उसको कंपनी केटर करती है। मल्टीपल यहाँ पे इन्होंने एक्विजिशंस करे थे पास्ट में एंड आज अगर आप देखेंगे तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो in fact close to five and half lakh crore का है। देखो, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं इस कंपनी के मार्केट शेयर की ना, तो इनके पास में 32.5% का मार्केट शेयर है इंडिया के अंदर, which is actually a very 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 big number and this market alone in India is growing at a CAGR of 6.4%। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक ग्रोइंग मार्केट के अंदर एक major market presence, major market share and dominant market share यहाँ पे कंपनी के पास में है। Now what surprising is कि यहाँ पे जो इनका मार्केट शेयर है over the last few years हमें स्लिप होता हुआ नजर आया है, मतलब इनका मार्केट शेयर जो है धीरे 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 करके कम हो रहा है। अब इसके पीछे रीजन क्या है ये हम लोग यहाँ पर आज समझेंगे। देखो, इंडिया के अंदर over the last few years यहाँ पे मल्टीपल नए ब्रांड्स आने लगे हैं। इनफैक्ट काफी सारे ब्रांड्स ऐसे हैं जिन्होंने पर्सनल केयर के अंदर एक्सपैंड किया, कुछ स्टार्टअप्स ऐसे हैं जो सिर्फ पर्सनल केयर को ही केटर कर रहे हैं, क्योंकि ये मार्केट जो है अच्छी मार्केट है, ग्रोइंग मार्केट है एंड ऐसी मार्केट है जिसके अंदर कंज्यूमर को प्रोडक्ट्स की एंड इनोवेशन की नीड है, जिसकी वजह से एचयूएल ने अपने मार्केट शेयर को धीरे-धीरे करके ओवर द टाइम थोड़ा-थोड़ा लूज करते गए। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर समझना, but still they are having over 30% market share which is a very big number to say. अब आपके स्क्रीन पे एचयूएल के ब्रांड्स आ रहे होंगे, काफी सारे जने जो हैं इसको जनरली डिस्कस नहीं करते, बट अगर आप इनकी ब्रांड की लिस्ट देखेंगे इट्स फिनोमिनल। यहाँ पे हर एक ब्रांड ऐसा है जिसके मार्केटिंग पे इन्होंने अच्छा खासा पैसा खर्च किया है एंड जिसकी डिमांड जो है यहाँ पर स्टेबल एंड एक अच्छी डिमांड है। तो यहाँ पे आपके स्क्रीन पे एक ब्रांड, अ, पूरे आ रहे होंगे, please have a look at it. And यहाँ पे दो पेज के सिर्फ ब्रांड्स, ये ऑलमोस्ट 100 के आसपास में ब्रांड्स है, ओवर 95 टू 100 के बीच में ब्रांड्स है यहाँ पे कंपनी के पास में, कंपनी के पोर्टफोलियो में। तो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट हर एक नीड को ये लोग केटर कर रहे हैं यहाँ पर। एनीवेज, अगर हम लोग यहाँ पर रिजल्ट की बात करते हैं तो रिजल्ट्स जो हैं बहुत ज्यादा अच्छे नहीं रहे थे अगर आप यहाँ पे सेल्स टर्म में देखेंगे। क्यों, उसके पीछे रीजन समझते हैं। देखिए, ये सेम ट्रेंड एक्चुअली हम लोगों ने नोटिस किया मैरिको में भी और इमामी में भी। मैरिको यहाँ पे जो है पैराशूट ऑयल बेचते हैं, इमामी जो है यहाँ पे बोरो प्लस का ब्रांड है। तो क्यों हम लोगों ने ये ट्रेंड नोटिस किया? बिकॉज काफी सारे जने कहते हैं कि यहाँ पे जो विंटर्स हैं वो डिले हुई थी। चलो मैरिको के केस में वैलिड नहीं है, फिर भी इमामी के केस में हम एक बार को समझ सकते हैं। But ultimately the point boils down to the fact कि यहाँ पे इंडियन कंज्यूमर का जो पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम है, जो उनका परचेजिंग पावर रहा है, वो कंपैरेटिवली कम रहा है इस पर्टिकुलर लास्ट क्वार्टर में as compare to any other quarter, जिसकी वजह से हम लोगों ने सेल्स में डिक्लाइन देखा। जनरली हम लोग ये चीज नहीं देखते हैं, बट यहाँ पे काफी सारी एफ कंपनीज जो एस्टैब्लिश्ड हैं उनकी सेल्स के अंदर डिक्लाइन था, जो नए स्टार्टअप्स हैं, जो नए ब्रांड्स हैं, उनके सेल्स अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर एक ग्रोथ थी। तो ये हमें काफी नई चीज देखने को मिली यहाँ पे, which is actually quite good अगर आप एक कंज्यूमर पर्सपेक्टिव से देखेंगे, because they are trying new options and एक डोमिनेंस लूज होता है। जब भी डोमिनेंस लूज होता है तो ब्रांड्स जो है और ज्यादा वर्क करते हैं to get new companies, to new products and new pricing. तो वो एक अच्छा पॉइंट होता है अगर आप कंज्यूमर पर्सपेक्टिव से देखेंगे, but from an investor perspective काफी सारी चीजें जो है यहाँ पे आपको कंसिडर करनी चाहिए। साथ ही में हमने रेलेवेंट टर्म्स में भी डाला हुआ है कि परसेंटेज वाइज सेल्स में कितना फर्क था, तो इसको आप देख सकते हैं। देखिए मार्जिन यहाँ पे कंपनी के मेंटेन हुए हैं, 24% के मार्जिन बने हैं। जनरली कोई भी नया स्टार्टअप जो है वो 24-25% के दिसंबर 2022 से दिसंबर 2023 में एक बहुत ही अच्छी स्पाइक हमें देखने को मिली। कंपनी ने रेवेन्यू वाइज एक अच्छी ग्रोथ हमें दिखाई, बट यहाँ पे फाइनेंसिंग मार्जिन जो है शार्पली फॉल हुआ है। देखिए मार्जिन मार्जिन नहीं बना पाता। This is the advantage that they have because they are the biggest brand. तो वो एक बहुत बड़ी चीज है यहाँ पर समझना कि मार्जिन जितने ये बना रहे हैं सेक्टर के अंदर, उतनी कोई कंपनी को बनाने में अच्छा खासा टाइम पीरियड लगेगा। तो that is one thing that you should look out for. अब आपके स्क्रीन पर इस कंपनी का updated share holding pattern and dividend record भी आ रहा होगा। हमने सोचा इन डेटा पॉइंट्स को आपके लिए ऐड किया जाए। But with that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, and I will see you guys in the next one.